Did you know, आप शादी करके टाक्स बचा सकते हैं? आपको वेडिंग में जो भी गिफ्स मिलते हैं, उस पर आपको टाक्स नहीं लगता. फिर वो कैश हो, सोने के गहने या फिर कोई लग्जरी कार. इंकम टाक्स का सेक्शन 56 कहता है कि आपके सारे वेडिंग गिफ्स टाक्स प्री हैं. और इस पर कोई अपर लिमिट नहीं है. एक करोड, दो करोड, साथ करोड, कोई लिमिट नहीं. कई लोगों को basically यही पता नहीं होता कि अगर आपको एक financial year में 50,000 से ज्यादा value के gifts मिले, तो आपको उस पर tax देना पड़ता है. exception यह है कि आपके माबाब, आपके spouse, आपका भाई या भेन, या आपका बेटा या बेटी, आपको कितने भी value के gifts दे सकते हैं और उस पर कोई tax नहीं लगता. लेकिन अगर आपके दोस्त ने आपको एक iPhone gift किया, तो technically आपको उस mobile की value पर tax देना पड़ता है. अनलेस वो iPhone आपको एक wedding gift की तौर पर आपके wedding के दोरां मिला, catch बस इतना है कि ये tax free offer आपको आपकी सिर्फ पहली शादी में ही मिलती है. यहीं fact नियती को बता कर मैंने नियती से शादी की तो अब आपको gifts पर tax नहीं लगेगा ये तो पता, बस इस गरीब को gift देने वाला कोई जहीगा.